बगवास बंगर! हमारे वतन में पैर रखने की तेरी हिम्मत कैसे हुई? इतने टुकड़े करूँगा कि पैचाना नहीं जाएगा! बहुत खून बहाया था तुम लोगों ने हमारे भाईयों का! क्या तुम लोगों ने खून नहीं बहाया था हम लोगों का? मेरे माबाब बहने! सबको बहाँ डाला तो तुम लोगों ने! लेकिन वो एक जनून था जो खुसर गया! आज मैं अपने प्यार को लेने आया हूँ! अपने बच्चे की माँ को लेने आया हूँ! मैं नफरत भुला चुका हूँ! आप भी भुला दीजिये! नफरत भुला दूँ? वो भी तुम हिंदुस्तानियों से! अगर मेरा बस चले तो एक-एक हिंदुस्तानियों को गोली से उडा दूँ! कें हिंदुस्तानियों को गोली से उडाएंगे आप लोग? हम हिंदोस्तानियों की वज़े से आप लोगों का वजूद है दुनिया जानती है कि पट्वारे के वक्त हम लोगों ने आप लोगों को पैसर कुरोर रुपे दिये तब जाकर आपके सरपत तरपाल आई थी पर साथ से बजने की हैसे नहीं और गोली बारी की बात कर रहे हैं लोग पाकिस्तान की पॉज को लल करता है आजा कश्मीर को हमने आतिल कर लिया है एक दिन पूरा हिंदोस्तान हमारा होगा ख़बरदार पाप बनकर बेड़ी को बिदा कर दिजिए इसी में सब की भलाई है वरना अगर आज ये जट पिकड़ गया तो सेकड़ों को ले मरेगा गमीने मार डालूँगा तुझे भेके तो रुक जाईए खुदा के लिए रुक जाईए अश्रव साहब आप हैवान हो गए हैं क्या आप सियासी लोग हैं कसा ही नहीं मसले को बाची से भी हल किया जा सकता है कलीम इन्हें मेमान खाले में ले जाओ जी अश्रव साहब आप मेरे साथ आईए सारफरा साब आप भी आईए चलिए काजी साहब अगर आपने मुझे रोका नहीं होता तो खुदा कसम उस कमीने के गर्दम तो मैंने उसी वक काड़ दी होती अश्रव साहब खुस्सा अकल को खा जाता है आप सियासी लोग हैं आपकी एक छीक भी अख़बार की सुर्खी बन जाती है जरा सोचिए अगर वो जट आपके दर्वाजे पे दम तोड़ देता तो आप पोजिशन के हाथ बटेर लग जाता और फिर सकीना की जान पे भी तो बना सकती थी आपने ठीक कहा जब सीधी उंगली से घी निकलता है तो फिर उंगली टेड़ी करने की क्या जरूरत है बहुत खुश खिसमत हो तुम तारा सिंग जो अल्ला ने तुम्हे अपनी पनाह में बुलाया है तुम्हे मुसल्मान बनने का मौका अता फरमाया है क्या सोच रहे हो तुम्हे इसलाम कबूल है आदमी का सबसे बड़ा मज़भ है अपनी बीबी और बच्चों की हिवाज़त करना तुम्हे इसलाम कबूल है काशी काबा एक है एक है राम रहीम तुम्हे इसलाम कबूल है या नही माशाल्ला सुभानल्ला आओ मस्जिद में चलकर पूरे इतमाद और इतकाद के साथ कज़े पाक। एक मिनट खाजी साहब इस से पहले किसी कदम पाक मस्जद में पढ़ें ये एत्बार तो कर लिया जाए कि ये मुसल्मान बनने के काबिल है भी या नहीं अगर तुमें इसलाम खुबूल है तो ठीक है कहो इसलाम जिन्दाबाद इसलाम जिन्दाबाद कहो पाकिस्तान जिन्दाबाद पाकिस्तान जिन्दाबाद अब बो लो हिंदोस्तान मुर्दाबाद अश्रावले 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 ये स्याजी क्यों क्यों खेल रहे हैं आप आपका पाकिस्तान जिन्दाबाद है इसे हमें कोई तराज नहीं लेकिन हमारा हिंदोस्तान जिन्दाबाद था जिन्दाबाद है और जिन्दाबाद रहेगा हिंदोस्तान जिन्दाबाद हिंदोस्तान जिन्दाबाद हिंदोस्तान जिन्दाबाद पक्वास बंद कर जब तक तो हिंदुस्तान मुर्दाबाद नहीं कहेगा हमारे लोगों को कैसे यकीन होगा कि तू पक्का मुसल्मान है इस मुल्क से ज़ादा मुसल्मान हिंदोस्तान में हैं उनके होट और दिलों की धर्कने हमेशा यही कह दी है फिस्तान जिन्द अबाद तो क्या वोपके मुसल्मान नहीं है तकरीरे बंकर अगर तो हिंदोस्तान मुर्दाबाद नहीं कहेगा तो सकीना को हासल नहीं कर सकता बस बहुत हो गया अगर मैं अपने बीबी बच्चों के लिए सर जुगा सकता हूँ तो मैं सबके सर काट भी सकता हूँ तो मैं सबके सकता हूँ तो मैं सबके सकता हूँ